नमस्कार, kashish news का डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं शिखा सरोज सिंह। झारखंड के सियासी गलियारों से एक बड़ी जानकारी सामने आ रही है। दरअसल जिस तरीके से बीजेपी ने चंपई सोरेन को अपने पाले में लिया, उसके बाद जेएमएम को बड़ा झटका लगा है। लेकिन अब ऐसी जानकारी मिल रही है कि CM Hemant सोरेन और Kalpana सोरेन की तरफ से भी कुछ ऐसी प्लानिंग की जा रही है जिसके बाद बीजेपी और चंपई सोरेन को भी बड़ा झटका लग सकता है। और इसी पर विस्तृत जानकारी देने के लिए हमारे वरिष्ठ सहयोगी आशुतोष जी जुड़ गए हैं। अ, सर, आपसे ये समझना चाहेंगे कि Kalpana सोरेन और CM Hemant सोरेन की तरफ से ऐसी क्या प्लानिंग तैयार की जा रही है कि बीजेपी या चंपई सोरेन को उतना ही बड़ा झटका लग सकता है, उनकी पार्टी को भी नुकसान हो सकता है?
देखिए, 2024 में विधानसभा चुनाव होना है, नई सरकार का गठन हो जाना है जनवरी के फर्स्ट वीक में, और दोनों तरफ से जेएमएम हो यानी कि इंडिया अलायंस हो या महागठबंधन अलायंस हो और एनडीए अलायंस हो, दोनों तरफ से शाहमात का खेल चल रहा है। दोनों तरफ से खासतौर पर बीजेपी की तरफ से कोशिश हो रही है कि जेएमएम के जो भी बड़े-बड़े नेता हैं उनको अपने पाले में लाया जाए और जहां-जहां चूक हो गई थी पिछली बार, जहां सीटें कम मिल पाई थी या नहीं मिल पा रही थी, उसकी भरपाई की जाए, वहां ज़्यादा से ज़्यादा सीटें लाई जाए। इसी स्ट्रेटजी के तहत चंपई सोरेन को बीजेपी ने अपने पाले में लाया है और कोल्हान टाइगर कहे जाते हैं, तो कोल्हान की जो चौदह विधानसभा की सीट है, जहां फिलहाल एक भी सीट एनडीए के पास नहीं है, बीजेपी के पास नहीं है, बीजेपी की कोशिश है कि उनको चेहरा बना करके उनके नाम पर उनमें से ज़्यादा से ज़्यादा सीटें झटकी जाए, कम से कम आधी सीट भी आ जाए तो बीजेपी को ऐसा लगता है कि फिर वो सत्ता के करीब, यानी जो जादुई आंकड़ा होता है वहां तक वो पहुंच सकती है। तो जाहिर तौर पर जब उधर से खेल चल रहा हो तो हेमंत सोरेन भी दो दो दफ़ा सीएम रह चुके हैं और अब तो जिस तरीके से वो नपा तुला कदम बढ़ाते हैं तो बेहद परिपक्व हो गए हैं और ऐसे में वो भी खामोश बैठने वालों में से नहीं हैं। और जो अंदर खाने सही कहा आपने, जो बातें छनकर सामने आ रही, प्लानिंग छनकर सामने आ रही है, वो एक तरीके से बीजेपी और चंपई सोरेन को चक्रव्यूह में फंसने की कोशिश है और इसके लिए वो तमाम हथकंडे, तमाम जतन कर रहे हैं जो शायद बीजेपी को अब तक इस बात का गुमान नहीं है, ये बीजेपी को इस बात की आशंका नहीं है, बीजेपी ऐसा सोच नहीं रही है। अब क्या है वो स्ट्रेटजी? तो जिस तरीके से चंपई सोरेन को ला करके, चूँकि चंपई सोरेन छः से सात दफ़ा सरायकेला से चुनकर आ चुके हैं और उनका प्रभाव कोल्हान की ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर, यानी कहा जाए तो सभी चौदह सीटों पर है। यही वजह है कि जेएमएम को तेरह सीट पिछली बार बारह सीट जेएमएम को मिला था और एक सीट कांग्रेस को और एक निर्दलीय को। तो अब बीजेपी चाह रही है कि उनसे ज़्यादा से ज़्यादा उनके रहने से हो जाए, तो उसी तरीके से कम से कम नुकसान हो और जिसको चेहरा बना करके बीजेपी वहाँ पर प्रोजेक्ट कर रही है और जेएमएम के वोट बैंक में सेंध लाने की कोशिश कर रही है, उस चेहरा को ही बिना किसी आ, मतलब बोले आ, बगैर कुछ ऐसा किया जाए कि उसको कमज़ोर किया जाए, उस चेहरे को ही धुंधला कर दिया जाए। तो उसी स्ट्रेटजी पे काम चल रही था। काम क्या चल रहा है, तो पहला तो ये पहला पहली प्लानिंग जो है अंदर से जो बातें छन कर सामने आ रही है कि चंपई सोरेन को ही घेरा जाए वहाँ पर। तो कैसे घेरा जा सकता है? तो एक तो ये कि चंपई सोरेन के मुकाबले जो वहाँ पर मजबूत कैंडिडेट है, जो अब तक बीजेपी से हुआ करता था या बीजेपी के साथ अभी तक बना हुआ है, उसको अपने पाले में लाया जाए। जाहिर तौर पर जो पहले से पाँच साल से चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहा है बीजेपी से, और अब बीजेपी के सिंबल पर चंपई सोरेन चुनाव लड़ेंगे तो उनकी नाराजगी तो होगी ही, उनका टिकट कटेगा। तो वैसे तीन हैं, एक लक्ष्मण टुडू हैं जो दो दो दफ़ा कम वोटों से उनसे चंपई सोरेन जीते थे, हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार वोटों से। उसी तरीके से पिछली बार जो गणेश महाली थे, उनसे पहले भी गणेश महाली लड़े थे, यानी 2019 में भी और 2014 में भी। 2019 में तो पंद्रह सोलह हज़ार वोट से चंपई सोरेन जीतने में कामयाब रहे, लेकिन उससे पहले आठ सौ हज़ार वोटों से गणेश महाली हारे थे। तो कहने का मतलब यह है कि कड़ी टक्कर दे रहे हैं बीजेपी के उम्मीदवार भी वहाँ पर। तो ऐसे में एक और चेहरा है जो रमेश हांसदा है, जो कि पहले झामुमो में ही हुआ करते थे, लेकिन बीजेपी में इसलिए आए चूँकि चंपई सोरेन से उनकी अदावत थी। चंपई सोरेन को वो किसी तरीके से हराना चाह रहे थे, मात देना चाह रहे थे, और वो जेएमएम में रहते हुए नहीं हो पा रहा था, चूँकि जेएमएम के बड़े नेता के तौर पर चंपई सोरेन वहाँ पर इस्टेब्लिश थे, इसलिए उन्होंने बीजेपी का दामन थामा था। उनको भी उम्मीद थी कि इस बार उनको बीजेपी की तरफ से टिकट मिलेगा। खबर ये चल रही है कि उनमें से इन तीनों से कोशिश चल रही है कि वो आ जाएं और जेएमएम ये तय करेगा, हेमंत सोरेन तय करेंगे कि चंपई सोरेन को हराने का मादा इन तीनों में से कौन है, उसको टिकट दे सकते हैं। दूसरे ऑप्शन पर जो बातचीत चल रही है, हालांकि ये इनिशियल इन्फॉर्मेशन है, क्या होता नहीं होता वो अंतिम वक्त में परिस्थिति के अनुसार देखा जाएगा, लेकिन इस रणनीति पे भी काम चल चल रहा है कि हेमंत सोरेन खुद चंपई सोरेन को शिकस्त देने के लिए सरायकेला सीट से, जहां से चंपई सोरेन चुनाव लड़ रहे हैं, वहां से चुनाव लड़ सकते हैं। अब आप ये कहिएगा कि फिर वहां से इतने बड़े नेता, एक मतलब चुनाव जब हुआ तो एक निवर्तमान मुख्यमंत्री और एक पूर्व मुख्यमंत्री, और दोनों ही कभी नंबर वन और नंबर टू जेएमएम में हुआ करते थे। कोल्हान टाइगर के साथ क्या उसमें रिस्क नहीं है, कहीं हार जाएंगे हेमंत सोरेन? तो आपको याद होगा कि एक बार शिबू सोरेन मुख्यमंत्री रहते हुए भी चुनाव हार चुके हैं, राजा पीटर ने उनको शिकस्त दी थी।
और तब उनको मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़नी पड़ी थी। तो आपको ये भी जो दर्शक के जहन में सवाल उठ रहा है उनको ये भी बताना चाहेंगे हम कि 2019 में भी हेमंत सोरेन दो सीटों से चुनाव लड़ चुके हैं विधानसभा सीट से। पहली सीट थी दुमका और दूसरी सीट थी बरहेट, जहां के अभी वो विधायक हैं। दोनों सीटों से वो चुनाव जीते थे, लेकिन एक नियम है कि चुनाव जीतने के चौदह दिनों के अंदर एक सीट खाली करनी होती है। तो उन्होंने दुमका सीट खाली की थी और बरहेट से फिलहाल वो विधायक हैं। तो इस बार भी इसी स्ट्रेटजी के तहत बरहेट से भी वो चुनाव लड़ सकते हैं और सरायकेला से भी चुनाव लड़ सकते हैं। और बाद में जब वो जीतते हैं तो फिर उन पे डिपेंड करता है कि कौन सी सीट से वो कंटिन्यू करना चाहते हैं और कौन सी सीट छोड़ना चाहते हैं। तो ये एक बड़ी प्लानिंग है, बड़ी स्ट्रेटजी है जो जेएमएम के थिंक टैंक हों, जिनमें कल्पना सोरेन भी अब आ गई हैं, हमेशा हेमंत सोरेन के साथ साय की तरह चलती हैं, हर जगह जाती आती हैं। जो पहले शायद चंपई सोरेन उस जगह को करते आए हैं, उस जगह पर थे, तो चंपई सोरेन के इस प्रकरण के बाद अब शायद हेमंत सोरेन को किसी दूसरे नेता पर उतना एतबार नहीं रहा, इसी वजह से अब कल्पना सोरेन उनके साथ चल रही। तो ये बड़, बड़ी बात है और ऐसा नहीं है कि ये पहली दफ़ा दूसरी दफ़ा झारखंड में ही एक्सपेरिमेंट हो रहा है, ऐसा हो रहा है। इससे पहले भी आपको अटल बिहारी वाजपेयी तीन तीन सीटों से चुनाव लड़ चुके हैं। दो सीटों से उनको शिकस्त मिली थी, उन्नीस सौ सत्तावन की बात मैं कर रहा हूँ, और एक सीट पर वो जीते थे। इसके अलावा राहुल गांधी 2019 में भी और 2024 में भी दो सीट से लड़ चुके हैं। 2024 में वायनाड और रायबरेली से दोनों जगह से जीते थे और 2019 में अमेठी और वायनाड से अमेठी हार गए थे, स्मृति ईरानी जीती थी। मुलायम सिंह यादव भी तीन तीन बार तीन तीन सीटों से चुनाव लड़े हैं, तीनों पर जीते हुए हैं। इसके अलावा लाल कृष्ण आडवाणी भी दो जगह से चुनाव लड़े हैं और जीते भी हैं। उड़ीसा के जो बीजू पटनायक हैं वो भी दो दो जगह से विधानसभा की सीट पर चुनाव लड़े हैं, जीते भी हैं। तो ऐसे सैकड़ों एग्जाम्पल्स हैं जो पहले भी कई सीटों से लड़ते आए हैं। हालांकि पहले जो कहा जाए उन्नीस सौ छियानवे से पहले लिमिटेशंस नहीं थे कि कौन ज़्यादा से ज़्यादा कितनी सीटों पर चुनाव लड़ सकता है। ये वजह कि तीन तीन सीटों पर चुनाव लड़ते थे लोग, लेकिन उन्नीस सौ छियानवे के बाद एक नया नियम आया, उसके बाद दो सीटों की बाध्यता हो गई और ये भी कहा गया कि चौदह दिनों के अंदर आपको वो सीट छोड़नी पड़ेगी। तो खैर इस स्ट्रेटजी पे भी आगे काम किया जा रहा है और अंतिम वक्त में अगर यही फाइनलाइज हो जाए तो आश्चर्य नहीं होना चाहिए, चूँकि मोटिव यह है कि किसी तरीके से बीजेपी को वो फ़ायदा नहीं मिलने दिया जाए ताकि जेएमएम या महागठबंधन की सीट कोल्हान से कम हो। और ट्राइबल और मुस्लिम का गठजोड़ ही माना जाता है महागठबंधन के वोटर हैं, और वहाँ पे ट्राइबल के वोट ही जीत और हार में फैक्टर हैं। तो इसीलिए वहाँ पे अगर बीजेपी गेन कर गई तो फिर वो सत्ता के करीब जा सकती है, और वहाँ पे जेएमएम अगर लूज कर गया तो सत्ता से दूर हो सकता है। तो किसी, किस तरीके से बीजेपी को भी और चंपई सोरेन को एक चक्रव्यूह में घेरा जाए, इसके तहत जो भी हो सकता है, और उसके तहत हेमंत सोरेन चूंकि बड़े चेहरा हैं और जाहिर तौर पर जो वहाँ का जो सिनारियो है, जो ट्राइबल में जो तीर धनुष का जो छाप है वो जेएमएम के साथ, यानी कि वहाँ से कई लोग जेएमएम से नाता तोड़कर चुनाव लड़ने की कोशिश कर चुके हैं, लेकिन वोटरों ने उनको एक्सेप्ट नहीं किया। वो कनेक्टेड हैं, तीर धनुष सिंबल उनको मिलना चाहिए, शिबू सोरेन की पार्टी होनी चाहिए, जेएमएम होना चाहिए। तो वैसे में इनके लिए भी चैलेंज है चंपई सोरेन के लिए कि अब जो इतने सालों तक सात बार चुनाव जीते हैं तीर धनुष के सिंबल पर, जेएमएम के सिंबल पर, अब कमल छाप पर वो जाते हैं तो कितना एक्सेप्टेंस रहता है और परिणाम में कितना तब्दील हो पाता है, कितने वोटर उनके पास आते हैं और चुनाव में जीतते हैं या हारते हैं।
बिल्कुल आशुतोष जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। और ऐसे में जेएमएम की इस स्ट्रैटेजी का, इस प्लानिंग का कितना असर होने वाला है, बीजेपी को इसका कितना नुकसान होगा, ये भी देखने वाली बात होगी। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। और आपको ये जानकारी कैसी लगी ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी किए। अभी के लिए इतना ही, दीजिए इजाज़त, नमस्कार।